जैसा कि आप देख रहे हैं यह टूटी हुई वाल है आज हम इसी की रिपैरिंग करना वाल पिट्टी से सिखाएंगे और घर में सिखाएंगे बहुत आसान तरीके से आज का चली वुज़ी स्टाइब जैसा कि आप देख रहे हैं सामनी एक मैंने वाटर ले लिया है नॉर्मल वाटर रही है और यह पुट्टी है वाल पुट्टी है मार्केट में अस्थानी से मिल जाती है किसी भी हाडवेयर की शॉप में थोड़ी सी यह ले लेंगे जिस जितनी भी हमें रिक्वायर्मेंट हो तो ऐसे डाल लीजे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्स काफी अच्छे से करना होगा मतलब एक स्मूथ पेस्ट बनाना है जैसे कि आपका टूथ पेस्ट होता है उस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इसकी और पानी बहुत जला जला सा डालेंगे और यह अच्छे मिल जाए हमारे चैनल पर इस तरीके की चुटी चुटी वीडियो जो बहुत ही घर की जरूरी है और इंटेर के लिए बहुत आवश्यक है बहुत बहुत सारी आती है और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और यह देखिए हमारा पेस्ट तयार हो गया बिलकल इसके कंसेस्टंसी आप जो देख रहे हैं बिलकल ऐसी होनी चाहिए लुप लाइक पेस्ट और अगर आप केडमाते हैं तो केक की बी इस संस्टेंसी प्रकार से होती और इस प्रकार कर बहुत प्यारा वीडियो है और यह टूटी वी वाल थी तो मैंने इसको भरना सबसे पहले जरूरी समझा तो मैंने इस तरीके से चमच से इस पे पुट्टी लगा ली है और अब मैं इस पे आपको लगाना सिखाऊंगी इस पे अपलाई किस तरीके से करते हैं और चलिए अब इस पे अपलाई करते हैं यह देखे मैंने सीद 1 सिंपल इस पे रख दिया और देखे इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी थी कि इसको टेड़ा करने पर यह तपक नहीं रहा है तो बस इसी तरीके की कंसिस्टेंस्य हमें रखना हुगी और हमारा बहुत असानी से घर में ही जो भी अतनी असानी से मैं इतनी असानी से कर रही हूं मुझे नहीं हूं रही तोड़ा करके ले रही हूं और यह रहा हुग और आख देखें जो तूटा हुआ पाट था वह सानी दुगया और कुछ पता भी नहीं चल रहा है तो इसी प्रकार से आप भी घर में तूटी-फूटी जगा को आराम से कर सकते हैं हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद और हमारे चैनल को प्लीज-प्लीज सब्सक्राइब करिए शेयर करिए लोगों में और हमारे चैनल को जरूर देखिए बहुत अच्छे वीडियो जाती हैं और जय हैं जय भारत हमेशा खुश रहिए